हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट है, जहां पे स्पर्श की तरफ से दोस्तों पेंशनर्स को हर महीने अलग-अलग सर्कुलर के जो एरियर मिल रहे हैं, वहीं पे दोस्तों बहुत सारे पेंशनर्स के साथ जो है गलतियां भी हो रही हैं। और ये आपको जानना ज़रूरी है कि अगर आपको एरियर मिल भी जाता है तो अब आपको जागरूक रहने की बात है। कहीं ना कहीं ऑटोमेटिक सिस्टम में कहीं पे भी गलती हो सकती है और उसकी वजह से दोस्तों क्या है कि कोई एक भी कंपोनेंट अगर आपका कम होता है तो उससे दिक्कत आने वाली। तो बात करेंगे दोस्तों, सबसे बड़ी चीज़ है कि स्पर्श की तरफ से अभी पेंशनर्स को जो एम एस सी पी के एरियर का भुगतान हुआ है और उसके बाद से जो है PPO जो जारी किया गया है उसमें इश्यूज़ हैं दोस्तों, और किस किस तरह के इश्यूज़ हो सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। बात करेंगे जून के महीने में ही दोस्तों P C D A 568 का जो सर्कुलर है उसके बेस पे भी दोस्तों जो है एरियर का भुगतान हो रहा है। सीपी ग्राम के माध्यम से आपको सब ये भुगतान हो रहा है, लेकिन इसमें जो सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो भी आपका रिवाइज PPO आ रहा है एरियर मिलने के बाद से या एमएससीपी लागू होने के बाद से, उसमें आपको एक बार फिर से ध्यान रखना होगा। हालांकि ऐसी गलतियाँ कम हो रही है लेकिन फिर भी उसमें चांसेस हैं। और इसके अलावा दोस्तों एक और इम्पॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे और वो है दोस्तों आपका पूर्व सैनिकों के जो वेलफेयर से जुड़ा और जो पूर्व सैनिकों को वेलफेयर मिलता है, बहुत सारे वेलफेयर है दोस्तों, जिसमें कि चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस हो गया आपका, इसके अलावा दोस्तों आपको जो मैरिज अलाउंस मिलता है, इसके अलावा दोस्तों आपको हॉस्टल सब्सिडी मिलता है बच्चों के लिए, और ये हर साल जो है दोस्तों आपको मिलता है। और कहीं ना कहीं दोस्तों ये ज़रूरी चीज़ें हैं जहाँ पे आपको जो है बच्चों को जो है बड़ी उच्च शिक्षा के लिए जो है अगर भेजना है और वो कॉस्टली होता है तो उसमें कहीं ना कहीं दोस्तों ये एक बहुत बड़ा पार्ट है जो कि आपका केंद्रीय सैनिक बोर्ड की तरफ से जो है आपको वेलफेयर मिलता है, वो एक बहुत बड़ा राहत देता है। हम बात करेंगे दोस्तों अभी इसके ऊपर लेटेस्ट अपडेट है केएसबी को रिलेटेड। बहुत सारे लोगों ने दोस्तों पिछले साल भी केएसबी नहीं फिल किया था और उसके बाद से अगले साल पूछ रहे थे कि क्या पिछले साल का मिल सकता है। दोस्तों ये इसका टाइम ड्यूरेशन अगर निकल जाए उसके बाद से आपको कोई भी पीछे का नहीं मिलेगा। तो अल्टीमेटली इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये है दोस्तों कि आप इसको टाइमली इम्प्लीमेंट करें और टाइमली जो है जो भी इसके फॉर्म है उसको सबमिट करें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अभी केएसबी के ऊपर क्या अपडेट है। एमएससीपी और पीसीडीए के जो सर्कुलर हैं 568 उसको लेकर अभी क्या लेटेस्ट अपडेट है उसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
दोस्तों एम एस सी पी का एरियर जो कि आपका आठ सोलह चौबीस का है, जैसा कि हमने बताया था दोस्तों, अगर आप सी पी ग्राम में डालते हैं उसको तो आपको क्या है कि अगर किसी रैंक में आठ साल या सोलह साल या चौबीस साल किया तो आपको नेक्स्ट रैंक का जो भी फाइनेंशियल बेनिफिट्स है वो मिलता है, ये आपको क्लियर है। इसी बेस पर दोस्तों जिन जिन लोगों ने जो है एम एस सी पी के लिए एलिजिबल थे उन्होंने इसके लिए अप्लाई किया और उनको मिल रहा है। दोस्तों अभी कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं जो हम बात कर रहे हैं। इश्यूज़ मतलब अगर आपको एरियर मिल भी जाता है फिर भी आपको जो है दोस्तों देखना है कि बाकी सारा चीज़ भी आपको मिलना चाहिए। मतलब आपका जो है बेसिक पे है, अगर आपको एम एस सी पी लागू होता है तो आपका बेसिक पे में बढ़ोतरी होनी चाहिए, वो आपका PPO में रिफ्लेक्ट ज़रूर होना चाहिए। अगर आपके PPO में आपको एम एस सी पी का मिला बट आपका PPO में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा तो आने वाले टाइम में जो आपको पेंशन मिलनी है वो उसी बेसिक जो बेसिक पे मिलेगी जिस पे कि आपको जो है PPO में डाला गया है। और दोस्तों ऐसा कई पेंशनर के साथ हुआ है जहाँ पे उनको एम एस सी पी का लाभ तो मिल गया, यानी कि जो इतने टाइम का एरियर है वो मिल गया उनको, लेकिन उनकी जो बेसिक पे है वो नेक्स्ट लेवल पे जानी थी, वो नेक्स्ट लेवल पे नहीं गई और उनको जो है पुराना बेसिक पे मिलता रहा। और उसके बाद से दोबारा उनको दोस्तों इसके लिए सी पी ग्राम में अपना कंप्लेंट दायर करना पड़ा और उसके बाद से दोस्तों इनका बेनिफिट मिला। तो दोस्तों बहुत ज़रूरी है कि इसको जो है टाइमली जो है आप चेक कर लें जैसे ही आपको इसका एरियर का भुगतान होता है, क्योंकि PPO जारी होगी नया वाला, उसमें आपको चेक करना पड़ेगा जो भी कि अभी इसके बाद से आपका बेसिक पे ज़रूर बढ़ना चाहिए। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, जहाँ पे अभी नेक्स्ट जो है पीसीडीए सर्कुलर के 568 का जो है जून में कई पेंशनर्स को जिनको कि जो कि एलिजिबल थे उनको इसका भुगतान हुआ है और अब जो है जून के महीने में भी जो है उनके खाते में ये जो सर्कुलर 568 का एरियर का भुगतान हुआ है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट और फाइनल अपडेट की, और वो है दोस्तों आपका केएसबी। ये है पूर्व सैनिकों के वेलफेयर से जुड़ा हुआ मामला और हर साल पूर्व सैनिकों के वेलफेयर के लिए गवर्नमेंट ये फंड्स देती है, जहाँ पे अगर ट्वेल्थ तक बच्चा पढ़ रहा है या आगे हायर एजुकेशन कर रहा है तो उसके हिसाब से दोस्तों जो है आपको चौबीस हज़ार अड़तालीस हज़ार रुपये मिलता है, उसमें हॉस्टल सब्सिडी मिलती है। तो के एस बी की तरफ से दोस्तों बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं जहाँ पे मैरिज ग्रांट तक मिलता है पचास हज़ार, और इसके अलावा दोस्तों अब तो एक लाख रुपए कर दिया गया है जो कि दिवंगत जो पूर्व सैनिक है। तो उसी से रिलेटेड दोस्तों जो अपडेट ये है कि के एस बी ने एक बड़ी खुशखबरी दी है यहाँ पे, और जो आपका फॉर्म फिलिंग का टाइम है जो भी केएसबी की तरफ से स्कीम्स आती हैं उनके लिए एक टाइमलाइन डिसाइडेड होती है और उस टाइमलाइन के अंदर अंदर आपको जो है फिल करना होता है। तो दोस्तों वो टाइमलाइन सेट कर दी गई है और अब आपको जो है 30 जून तक का, मतलब अभी भी आपके पास दोस्तों पूरा को पूरा 20 दिन है। जिन लोगों ने अभी अप्लाई नहीं किया केंद्रीय सैनिक बोर्ड की जो वेलफेयर स्कीम है उसके लिए, वो लोग दोस्तों अभी भी अप्लाई कर सकते हैं और उनको जो है 30 जून तक, चाहे वो आप चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं या आप हॉस्टल सब्सिडी के लिए अलाउंस कर रहे हैं, उसके कुछ डॉक्यूमेंटेशन होते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं कि आप डायरेक्टली जाके अप्लाई कर देंगे। जब आप फॉर्म लेंगे, फॉर्म के साथ बहुत सारी चीज़ें अटैच करनी पड़ती है, उसके बाद से आप सबमिट करते हैं। तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी तक भी केएसबी के लिए नहीं अप्लाई किया दोस्तों, एक बार फिर से जो है टाइम बढ़ चुका है और आप ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको मिलनी ही मिलनी है, क्योंकि ये आपके लिए ही तैयार की गई है। तो दोस्तों इसको ज़रूर एक बार अप्लाई करें जिससे कि आपको इसका बेनिफिट मिल सके। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, एमएससीपी को लेकर, पीसीडीएस सर्कुलर 568 को लेकर और साथ ही साथ दोस्तों आपका ये केएसबी में जो डेट बढ़ी है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.